नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे और आपका कल्चर बड़े अच्छे ढंग से चल रहा होगा। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये सब छोटे छोटे तालाब हैं। कोई दस हज़ार स्क्वायर फीट का है, कोई बीस हज़ार स्क्वायर फीट का है। तो इन सभी तालाबों में जो है कैट फिशों का पालन होता है। जैसा कि आप मान के चलिए कि पंगासियस मछली जो हो गई, और उसी के साथ में थोड़ा सा आईएमसी भी ये लोग जो है डाल देते हैं। मतलब दस हज़ार स्क्वायर फीट का अगर ये तालाब है तो उसमें सौ दो सौ बच्चा जो है आईएमसी कैटेगरी का मछली का बच्चा ये पंगासियस के साथ में ही डाले रहते हैं। तो जो कि इनका पंगासियस मछली सब हार्वेस्टिंग हो गया है और इसमें जो बचे हुए आईएमसी कैटेगरी की मछली हैं, तो क्योंकि पूरा जाल चलाएंगे तो जाल का जो किराया होता है वो सब ज़्यादा लग जाएगा। उस नाते ये कि ये फसले के नाम से ये इनके पास जाल आती है, जो ये मछली बेचते हैं वही अपना खुद का लेके आते हैं, जो फसला वाली जाल होती है, और उसी से आईएमसी मछलियों को जो है डाल करके अकेले ही, मतलब एक मैन जो है मछली को बड़े आराम से पकड़ करके उसको अपने पास में रख करके उसको लेके जाते हैं। जैसा कि आप लोग वीडियो में लाइव देख पा रहे हैं, ये फसला जाल इस पार से उस पार सिर्फ बांध दी जाती है और इधर उधर जो है थोड़ा बहुत पानी को हलचल मचा दिया जाता है और सब मछलियाँ आकर के उसी जाल में फंस जाती हैं। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, ये एक कॉमन कार्प की मछली है जो एक किलो ऊपर साइज हो चुका है। क्योंकि जब पंगासियस मछली इसमें था तो जो वी खाना उसको दिया जाता था, जो वो वेस्टेज निकालती थी, तो वो ये सब मछलियाँ खा करके बड़ी हो गई हैं। इनको अलग से फीडिंग कराने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी है। क्योंकि आप मान के चलिए कि अगर दस हज़ार स्क्वायर फीट का तालाब है, सौ दो सौ बच्चा अगर डाल देंगे तो वो तो वैसे ही पल जाता है, जो कि ये वेस्टेज पे ही पलता है पंगास मछली के दाने के। तो आप लोग देख पा रहे हैं ये फसला नामक जाल है, जो इसमें स्पेस थोड़ा ज़्यादा होते हैं और इसमें मछलियाँ जो बड़ी साइज़ की होती हैं वो बड़े आराम से फंस जाती हैं। और सब एक एक करके ये निकाल करके एक छोटे से हापे में इसको रख करके अभी इसको तौल करके ये लेके जाएंगे। क्योंकि अगर बड़ी जाल चलाई जाएगी तो उसमें जो है पाँच छः आदमी लोग लगते हैं, जो उनको भी पैसा देना पड़ता है। अब इसमें चूँकि मछली कम है तो उसके लिए ये छोटी सी जाल ले आकर के अपना खुद से ही पकड़ करके मछली को जो है लेके ये चले जाते हैं। मान के चलिए चालीस पचास के जी मछली ये रोज़ाना आके ऐसे ही पकड़ के लेके जाते हैं। क्योंकि ये आईएमसी मछली है तो इसमें कोई दिक्कत आता नहीं है। और इसमें अभी दस बीस पचास बच्चे पंगेसियस मछली का बच्चा बचा है, जो उस समय जब हार्वेस्टिंग हो रही थी तो जो उसमें छोटा बच्चा बच गया था उसको भी इसी में रख दिया गया है और इसी के साथ वो भी थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है। आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे ये फसले की मदद से जो है ऐसे ही मछलियाँ फंसती हुई जो है इनके हाथों में बड़े आराम से आ जा रही हैं।
तो दोस्तों, इस फसले वाली जाल में जो है आदमियों की कम ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि इस पार से उस पार पहले इस फसले वाली जाल को बांध दिया जाता है और 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दिया जाता है, जो कि स्ट्रीट एकदम आपके तालाबों में बीचों बीच खड़ी हो जाती है। और जब मछली इसमें जाती हैं, मूवमेंट करती हैं, तो उनके पंख और मुंह सब कुछ फंस जाता है, जो कि जल्दी निकल नहीं पाती हैं। तो अगर आपके पास भी थोड़ा बहुत अगर आईएमसी कैटेगरी का मछली है और छोटा सा तालाब है, उसमें पूरा महाजाल चलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप भी इसी तरह से जो है बच्चे को आराम से निकाल सकते हैं। कई सिचुएशन में कहते हैं कि इकट्ठा माल हम नहीं बेच लेके जा पाएंगे, तो अगर थोड़ा बहुत माल लेके जाना है उनको, तो उनसे बात करके आप ऐस इसी तरीके से जो है आप मछली को बड़े आराम से अपने तालाब से निकाल सकते हैं। तो इसमें जैसा कि हमने बताया था कि ये पंगासियस मछली के साथ में ये सब बच्चे थे जो सौ दो सौ I M C category के छोड़ दिए गए थे, जिसका फीडिंग वगैरह का कॉस्ट नहीं आया है। तो इस समय जो है वो हार्वेस्टिंग होने जा रहा है, ये सब निकाल रहे हैं, क्योंकि अब जनवरी का महीना चल रहा है। अब इसके बाद जो है मार्च आ जाएगा। मार्च के पहले सप्ताह में इन सभी तालाबों में फिर से बच्चे पड़ेंगे, जो कि वन के जी जाने का टारगेट रखा जाएगा। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके ये आराम से बेचा जा रहा है, क्योंकि आप जानते हैं जो कटिंग वाले होते हैं वो दस रुपया एक्स्ट्रा ही दे के पर के जी के हिसाब से लेके जाते हैं। अगर गाड़ी वाले को लोड कराते तो ये जो है दस बीस रुपया कम ही करके लेके जाते हैं, क्योंकि वो बल्क में ले लेके जाते हैं। और ये सब लोग जो है दस बीस पचास किलो जो होता है, जो भी निकलता है, उतना ही लेके जाते हैं। तो स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, ये लगभग एक से डेढ़ किलो की मछली है, जो कॉमन कार्प के नाम से जानी जाती है, जो कि आप लोग बड़े अच्छे तरीके से पहचानते होंगे। तो ये जाल से धीरे धीरे करते हुए निकाला जा रहा है और जो दो दो चार बच्चे जो पंगासियस के इसमें छूटे थे, वो जो फंस जा रहे हैं, उनको फिर से निकाल करके उसी तालाब में छोड़ दिया जा रहा है, क्योंकि इस समय पंगासियस का रेट अच्छा नहीं है। तो इसलिए जो भी बच्चा बचा है उसको जो है बाद में उसको निकाल के सेल आउट कर दिया जाएगा। बच्चा छोड़ने से पहले एक बार महाजाल चला करके जितने भी बच्चे रहेंगे सारे बच्चे निकाल करके उसको सेल आउट कर दिया जाएगा। और दोस्तों, ये फसला वाली जो जाल है, इसको फसला बोलते हैं और ये बहुत सस्ती ही आती है, क्योंकि महाजाल की अपेक्षा में तो वो उसका कॉस्ट ज़्यादा होता है, बट ये बहुत सस्ते में आती है। तो आप लोग अगर थोड़ा बहुत किसी को देना चाहते हैं अपने तालाब से, तो ऐसे इसी तरीके से आप मछली को निकाल करके सेल आउट कर सकते हैं, जो कि आप लाइव वीडियो में देख पा रहे हैं। ये ऐसे ही फंस जाती हैं और इनको एक एक करके निकाल करके उसको सेल आउट कर दिया जाता है। तो ये भी कॉमन कार्प की मछली है, आप लोग देख पा रहे हैं, क्योंकि बॉटम फीडर जो होती है वो कॉमन कार्प ही है और ये सभी मछलियों का वेस्टेज भी खाती है कॉमन कार्प, और जो दाना खाती थी पंगास मछली उसका वेस्टेज तो ये बड़े आराम से खा करके ये आप इस साइज़ में देख पा रहे हैं ये लोग हो गई हैं, लगभग एक किलो डेढ़ किलो के ऊपर ही हैं ये सब। और।
जो भी भाई लोग चैनल पे नए आए हों, प्लीज़ जो है चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हम ऐसे ही वीडियो बना के आप सभी को दिखाते रहें। दोस्तों, अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो उसमें जो है आपका कोई भी पैसा नहीं लगता है। आपके सामने जो रेड बटन लिखा है सब्सक्राइब बटन, उसको प्रेस कीजिए, वो सब्सक्राइब हो जाएगा। उसके बगल जो है घंटी का जो बेल आइकॉन दिख रहा है उस पर जाके आप नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, ताकि जब हम यहाँ से वीडियो अपलोड करेंगे चैनल पे तो आपको बड़े आराम से नोटिफिकेशन के ज़रिए आपको वो वीडियो मिल जाएगी। तो आप लोग देख सकते हैं ये एक एक करते हुए जो है जितना मछली इनको लेके जाना है उस हिसाब से निकाल करके ये ये छोटा सा हापा है उसमें रख दिया जा रहा है। अभी इसको लेकर के तौल करके ये लेके जाएंगे। और जो भाई लोग किसान ये Machali palan में आना चाह रहे हैं, हमने जो है ट्रेनिंग का वीडियो जो है नंबर पार्ट वन से लेके जो है सीरीज़ बना रहे हैं, रोज़ाना एक वीडियो हम इस चैनल पे पोस्ट कर रहे हैं। वो सब वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे जो है फोल्डर हमने बना रखा है। आप लोग एक सिरे से जो है शुरू से कैसे ये किया जाता है पूरा हम सिखा रहे हैं, वो भी थ्योरी के माध्यम से। तो आप लोग उसको वॉच कर सकते हैं उस वीडियो को और देख करके आप बड़े आराम से सीख भी सकते हैं। और अभी ये वीडियो जैसे ही लास्ट होगी तो आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा एक आध दो वीडियो, तो आप उस पर क्लिक करके उस फोल्डर में जा सकते हैं और उस सीरीज़ का पूरा ये पार्ट वन से लेके जो है अभी नौ पार्ट तक बना है, वो सब बड़े आराम से आप लोग देख सकते हैं। और जिन भाई लोगों को कोई भी मछली का बच्चा चाहिए, चाहे जीरा हो, चाहे फिंगर साइज़ का हो, चाहे पंगासियस हो, तो वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। स्क्रीन के दिए गए नंबर पे आप हमसे फ़ोन करके बात कर सकते हैं और आप तक जो है हम उसका बच्चा पहुंचाने का काम करते हैं, जो कि रेलवे के माध्यम से। अगर आप इंडिया में दूर से हैं, जैसे महाराष्ट्र हो गया, फिर राजस्थान हो गया, जितना दूर रहेगा उस हिसाब से हम फ़्लाइट के माध्यम से आप तक बच्चा पहुंचाने का काम करते हैं। और हमारे पास नंबर वन की ब्रीडें रहती हैं और बड़े बूडर का हम बच्चा जो है प्रोवाइड कराते हैं, जो कि बढ़ने में एक अच्छे से जो है अपना दिखाता है। क्योंकि बढ़वार जब अच्छी नहीं होगी तो आपका बच्चा लिया हुआ वो अच्छा नहीं होगा। कई लोग किसान परेशान रहते हैं कि हमारा बच्चा सर बढ़ता नहीं है, तो कंडीशन यही है कि आप बड़े बूडर का बच्चा शायद है कि नहीं लेते होंगे, तो वो सब क्वालिटी मेंटेन करते हुए आप बच्चा लीजिए तो आपका डेफिनेटली जो है बढ़ेगा बच्चा। तो दोस्तों ये सब वीडियो आप देख के क्या फील कर रहे हैं, कैसा लग रहा है, हमें ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और ये सब मछलियाँ अभी ये लेके जाएंगे, तो हमने ये फसले पे जो है छोटी सी ये वीडियो थी उसको बना के आपको दिखाया है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ।